इस समय हम चंडीगढ़ के सेक्टर 15 में हैं और ये एक बिजी मार्केट है। यहाँ का लोकल लोग हैं, क्योंकि अब देश जो है वो चुनावी माहौल में आगे आगे जा रहा है। लोकसभा चुनाव जल्द होने वाले हैं, उसकी तैयारियां हो रही हैं, तमाम पार्टियां अपनी दावेदारी पेश कर रही हैं। वहीं जो करंट रिजीम है वो ये उम्मीद कर रही है कि मोदी जी हैट्रिक लगाएंगे, तो ऑपोजिशन कह रही है कि नहीं, इस बार वो सरकार बनाने में कामयाब होंगे। क्या कहती है जनता, क्या बोले भारत, उसके तहत हम यहाँ पहुंचे हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि चंडीगढ़ में क्या माहौल है, क्या यहाँ के चुनावी मुद्दे हैं। 2024 में देश में होने वाले आगामी लोकसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है। देश की जनता इस बार किसको देगी अपना बहुमूल्य वोट और किसको मिलेगी सत्ता की चाबी, ये चुनाव के परिणाम बताएंगे। लेकिन देश के चुनावी माहौल की नब्ज टटोलने DDNews की टीम पहुंची चंडीगढ़। चंडीगढ़ शहर को प्राकृतिक सुंदरता का वरदान प्राप्त है, जिसके चलते इसको ब्यूटीफुल सिटी भी कहा जाता है। साथ ही यह प्रशासनिक दृष्टि से भी अग्रणी शहर है। यह एक प्लान शहर है जो पंजाब और हरियाणा दो राज्यों की राजधानी है। यहाँ पर पंजाब हरियाणा के विधानसभाओं और सचिवालयों के अलावा पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट भी है। इतिहास और विरासतों से रचा बसा चंडीगढ़ एक केंद्र शासित प्रदेश है। चंडीगढ़ में लोकसभा के लिए एक सीट है। चण्डीगढ़ लोकसभा सीट कभी कांग्रेस का गढ़ हुआ करती थी, लेकिन 2014 और 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां लगातार जीत हासिल की। यहां पर किरण खेर बीजेपी की सांसद हैं। साल उन्नीस सौ बावन में देश में पहली बार लोकसभा चुनाव हुए थे, लेकिन उस दौरान चंडीगढ़ संसदीय क्षेत्र नहीं था। साल उन्नीस सौ सड़सठ में चंडीगढ़ को लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र बनाया गया। क्या रहा सीट का इतिहास? साल 1999 में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के पवन बंसल यहां से जीते थे। इसके बाद 2004 और 2009 में हुए चुनाव में भी पवन बंसल जीते और केंद्र की यूपीए सरकार में मंत्री भी रहे। लेकिन साल 2014 के चुनाव में भाजपा ने इस सीट को कांग्रेस से छीन लिया और किरण खेर यहां से चुनाव जीती। 2019 के चुनाव में किरण खेर को एक बार फिर से बीजेपी ने मैदान में उतारा और फिर से यह सीट जीती। किरण खेर ने छियालीस हजार नौ सौ सत्तर वोटों से कांग्रेस प्रत्याशी पवन बंसल को एक बार फिर शिकस्त देने में कामयाबी हासिल की। किरण खेर को दो लाख इकतीस हजार एक सौ अट्ठासी वोट हासिल हुए और पवन बंसल को एक लाख चौरासी हजार दो सौ अट्ठारह वोट मिले। वहीं आपके हरमोहन धवन को महज तेरह हजार सात सौ इक्यासी वोट ही हाथ लगे। चंडीगढ़ लोकसभा सीट पर सत्तर दशमलव छह दो फीसदी मतदान हुआ। चंडीगढ़ में इस बार आप नहीं लड़ेगी चुनाव। गौरतलब है कि इस बार पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, लेकिन चंडीगढ़ में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में गठबंधन हुआ है। मेयर चुनाव से पहले कांग्रेस और आप में यह तय हुआ था कि मेयर प्रत्याशी जहां आपका होगा, वहीं लोकसभा चुनाव में आप और कांग्रेस का साझा प्रत्याशी यहां से चुनाव लड़ेगा। शुरुआत करते हैं। अ, सर, आप काफी टाइम से चंडीगढ़ में रह रहे हैं, करंट परिस्थिति को देखते हुए आपको क्या लगता है कि आ, क्या हैट्रिक लगेगी मोदी जी की या ऑपोजिशन को मौका मिलेगा?
नहीं नहीं, हैट्रिक तो देखो लगनी चाहिए। जो मोदी जी ने काम करा दिया तो हिंदुस्तान में कोई नेता ऐसा पैदा नहीं हुआ जिसने ये काम कराए हो। जैसे 370 ही ले लो, ये तो हमारे लिए गर्व की बात है कि 370 इन्होंने हटाई है। और राम जन्मभूमि, राम मंदिर का निर्माण किया है, उसलिए तो हम इनके बहुत ही धन्यवादी हैं और इनके लिए तो हमें गर्व होना चाहिए कि हमारे हिंदुस्तान में हमारे जैसा कोई ऐसा नेता पैदा हुआ है जिससे हम गर्व कर सके, हाँ भी हमारे लिए राम जन्मभूमि, राम मंदिर बन सका।
जिस तरह का यहाँ का करंट मुद्दा है, चंडीगढ़ क्या देखते हैं? चंडीगढ़ में स्मार्ट सिटी के नाम से जानी जाती है, बहुत ही सॉर्टेड सिटी है, यहाँ पर सब चीज़ प्लान के हिसाब से है, नया स्टेशन बन रहा है। चंडीगढ़ के लोगों की क्या डिमांड है कि वो क्या देखते हैं कि किस सरकार को वोट करेंगे तो यहाँ पर उसके लिए क्या विकास होगा?
ये ऐसे तो लोग तो सारे मोदी जी के साथ ही है, पर यहाँ के लोग चाहते हैं हमें लोकल नेता होना चाहिए, कोई भी हो लोकल हो, जिससे हम उसको घर जाके पकड़ सकें, हाँ भी अपने विकास के बारे में उनको पता होता है, हाँ चंडीगढ़ में क्या मुद्दे हैं, क्या प्रॉब्लम है इंसान की। इसलिए हम इस बार चाहते हैं कि हमारे यहाँ लोकल ही कैंडिडेट होना चाहिए, कोई भी हो लोकल हो बस।
लोकल फॉर वोकल का जो कैंपेन है वो ज़रूरी है, क्योंकि बाज़ार एरिया है, दुकानदार हैं, कुछ लोग बाहर से भी हैं। सर, अभी आपने ट्रैवल किया होगा तमाम देश में, किस तरह का माहौल अब देख रहे हैं क्योंकि चुनाव सर पे है?
देखो, ऑलरेडी चंडीगढ़ में इतना डेवलप्ड है कि उसमें विकास की इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हर वर्ग के लोग हैं यहाँ पे, जो कर्मचारी हैं सरकारी, उन्हें अपनी व्यक्तिगत जो ज़रूरत है, जैसे मकान और पेंशन आदि की जो समस्याएं हैं वो डिमांड रखते हैं, पेंशन हो, और जो निम्न वर्ग के लोग हैं उनको मकान की रहती है कि हमें मकान सस्ते लॉट हों, और वो पूरा कर रहे हैं मोदी जी। इन्होंने इतनी स्कीम्स चलाई हैं मोदी जी ने, जनधन योजना से उन्नीस सौ अभी 2014 से स्टार्ट किया था उन्होंने प्रोग्राम। स्कीम्स अनलिमिटेड है, मैं बताऊंगा तो आपको यहाँ 2-4 घंटे अनलिमिटेड स्कीम्स उन्होंने स्टार्ट करी है। जनधन योजना हो गई, अपनी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ है, अपने खाते खोले हैं उन्होंने निम्न वर्ग के। आज डिजिटल इंडिया इतना है कि आप किसी रेडी पे यहाँ पे जितने भी फ्रूट्स छोटे वेंडर्स लगे हैं वो इतने डिजिटलाइज हो गए हैं कि उन्हें सामने इतने वो बोर्ड लगे हुए हैं उनके स्कैनर की आपको ईजी हो गया है बहुत।
ना केवल हिंदुस्तान में, बाहर भी अब इसको अडॉप्ट किया जा रहा है। सिंगापुर जैसे देश ने हमारे डिजिटलाइज को अप्रिशिएट किया और उन्होंने भी अपने यहाँ शुरू किया।
बहुत उन्होंने तो पहले भी शुरू था, और इसको देख के कि इतनी जल्दी हमारी ग्रोथ हो रही है डिजिटलाइजेशन की इंडिया के अंदर, वो हैरान है कि कैसे मोदी जी ने इतना छोटे समय में इतना बड़ा एक कार्य कर दिया है।
लेकिन राहुल गांधी जी तो कहते हैं कि नहीं जी कुछ नहीं हुआ, ऑपोजिशन पूरा पूरा महागठबंधन कर रहा है। क्या वाकई में कुछ नहीं हुआ या बहुत कुछ हुआ? आपके नज़रिए से कैसे देखते हैं कि वो कह रहे हैं कि नहीं अभी हमारे को मौका मिलेगा तो हम बताएंगे कि क्या कुछ और कर सकते थे, क्या हो सकता था?
ऑब्वियसली क्या कहते हैं, जो मोदी जी ने वर्कआउट किया है, जितना भी वर्कआउट किया है बहुत अच्छा किया है। अगर आप हम नॉर्मल इंडियंस के उससे नहीं, हम बाहर भी, बाहरले देशों में देखा जाए, बाहरले देशों में बहुत हमारे जो इंडियंस के लास्ट टेन ईयर्स में अगर आप देखेंगे कोई भी, तो लास्ट टेन ईयर्स में इंडिया की जो हमारी रेपुटेशन है और जो कुछ हमारे बाहर के लोग जो सोचते थे इंडियंस के बारे में, बहुत फ़र्क आया। हमारी इकोनॉमी कहाँ ग्रो कर रही है, लास्ट तीन महीने की आप तिमाही की आप वो देखेंगे, डाटास देखेंगे, we are going eight point four और वर्ल्ड वाइड कोई भी 8.4 नहीं है आज की डेट में। इकोनॉमी हमारी बूस्ट कर रही है। हमारा क्या कहते हैं आर्टिकल 370 है, 370 में जो क्या कहते हैं लास्ट 70 इयर्स में कांग्रेस 75 इयर्स में नहीं कर पाई, वो आज मोदी जी ने किया है। और इसके सिवाय आप जो भी अगर आप देखेंगे, जो इन्होंने 2014 से पब्लिक से एक मोदी जी जो कहते हैं ये मेरी गारंटी है, तो वो चीज़ उन्होंने 2014 से अगर आप देखेंगे रिकॉर्ड तो टिल 2024 टुडे वो काफ़ी उन्होंने प्रोजेक्ट्स जित जो उन्होंने स्टार्ट किए हैं वो प्रोजेक्ट्स हैंड ओवर किए हैं पब्लिक को। तो मेन थिंग इज़ दिस कि भी पब, पब्लिक को अगर आप हैंड ओवर कर रहे हो, आप इन द लिमिट टाइम कर रहे हो, दैट्स टू गुड हमारे लिए कि तो बहुत ही अच्छा है पब्लिक के, आम पब्लिक के लिए। और हर चीज़ के लिए मोदी जी ने, जैसे चाहे छोटे दुकानदार हैं चाहे आपके कितने बड़े हैं, आपको जीएसटी नंबर वगैरह ऑल दिस अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छा वो किया है। लास्ट टेन ईयर्स में इंडिया ने बहुत अच्छा ग्रो किया है।
लेकिन सर, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस कहती है कि नहीं जी, अभी तो ऐसा कुछ नहीं हुआ है, अभी जो वो दावे किए गए हैं वो दावे उस तरह से नहीं हैं, वो सिर्फ दिखाए जा रहे हैं। वाकई में ही जो आप यहाँ पर लोकल हैं, शॉपकीपर्स हैं, तो देख रहे हैं कि वो वाकई में काम होता दिखाई दिया है कि कांग्रेस को जो वो दावे कर रही है उसको मौका मिल सकता है? जिस तरह का गठबंधन इनका चल रहा है, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, ये सब मिल करके कर रहे हैं, दावेदारी ठोक रहे हैं कि नहीं इस बार ये नया बदलाव लेकर के आएंगे।
ऑब्वियसली ये जो कांग्रेस जो कहती है देखो कि भी हाँ कि ये इन्होंने कुछ नहीं किया या कुछ है, ये तो आपके कहते हैं एक कॉमन मैन से, आप किसी भी कॉमन मैन से आप रेडी फड़ी वाले से पूछ लो, आज आप किसी के हाथ में भी देख लो पेटीएम ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, चाहे वो आज रिक्शा पुलर भी है, रिक्शा पुलर भी आज पेटीएम एंड ऑनलाइन, चाहे आप आइसक्रीम जो रेडी लगाते हैं ये लोग हैं, तो कभी इन्होंने सोचा थोड़ी था कि भी हम क्या कहते हैं ऑनलाइन पेमेंट्स लेंगे, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होंगी। और क्या कहते हैं जितना भी ये कहते हैं कांग्रेस कहती है कि अगर हमने नहीं देखा दस साल में, आप किसी भी कॉमन मैन से पूछिए तो वो आपको अपने आप जवाब दे सकती है इस चीज़ का।
बिल्कुल जवाब दे सकती है। और ये जो बातें कह रहे हैं कि कॉमन मैन जानते हैं कि उन्होंने आ, क्या कुछ देखा देश में बदलाव, लेकिन तमाम जो पार्टियां हैं वो भी अपनी अपनी दावेदारी कर रही हैं। और क्योंकि चुनाव है, सबको अपनी बात रखने का हक है, सब प्रत्याशी अपने उतार रहे हैं, तो सभी अपनी दावेदारी जरूर पेश करेंगे। अंकल, आपने काफ़ी समय से देखा चंडीगढ़ को, चंडीगढ़ की क्या डिमांड रही है और कितना चंडीगढ़ अभी तक फुलफिल कर पाया है, चंडीगढ़ को मिला है और चंडीगढ़ क्या चाहता है?
चंडीगढ़ की ये डिमांड है कि तीसरी बार बीजेपी आए। वो मोदी जी का इतना प्रभाव पड़ गया है कि मोदी मोदी जी की जो गारंटी है, जो मोदी वो हमारे चण्डीगढ़ में एक लहर लहर चल रही है। और हम हम ये चाहते हैं कि हमारा लोकल उम्मीदवार हो, ले जाएगी।
बिल्कुल बीजेपी ही आ, सीट जीते, ये आ, जनता का मानना है। हम किसी को क्लेम नहीं कर रहे कौन जीतेगा कौन हारेगा, बट जो देश में चल रहा है माहौल उसको देखते हैं, क्योंकि ये भी शॉपकीपर हैं, अभी मैंने देखा मोबाइल शॉप पे काम कर रहे थे। सर, जब आपके पास लोग आ रहे हैं, अभी जिस तरह से आपने सारा का सारा मोबाइल का स्टोर खोला, पहले हम इनको इम्पोर्ट करते थे, अब हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे यहाँ इनकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, तो इससे जो प्राइस में गिरावट आई है, हमारे यहाँ रोजगार बढ़ा है, क्या निश्चित तौर पर फायदा हुआ है?
फायदा तो बहुत हुआ जी। लोग आज आज छोटे से छोटा जो कर्मचारी है या दिहाड़ीदार मजदूर है उसके हाथ में भी आप देख लो तो डिजिटल मोबाइल है। और क्या चाहिए इंडिया को इसमें? मोदी जी ने जो किया है देश के लिए वो कोई कुछ नहीं कर सकता।
देखिए ऑपोजिशन कह रहा है कि नहीं जी हमें तो चाहिए, हम भी तो कर रहे थे।
पप्पू है जी, पप्पू ने क्या करना है?
ओपोज ओपोजिशन को ओपोजिशन है कहाँ? पंजाब में पंजाब में आम आदमी पार्टी कांग्रेस से अलग होकर इलेक्शन लड़ रही है, ठीक है।
नहीं है जी, नहीं। देखो जी, पहले ये गालियां निकालते थे एक दूसरे को, अब ये जफ्फियां पा रहे हैं,
हाँ, अब वही केजरीवाल है जिसने अपने बच्चों की कसम खाई थी कि मैं कांग्रेस के साथ कभी मिल, हाथ नहीं मिलाऊंगा, आज वो उनके पैरों में गिरा पड़ा है।
पैरों में गिर रहा है।
है और क्या चाहिए? आयुष्मान जैसी जो स्कीम दी है वो मैंने भी उसका लाभ उठाया है।
सुविधा अपने बारे बोलना।
मैं कहाँ पंद्रह सोलह हज़ार रुपये कमाने वाला कर्मचारी कहाँ अपना हार्ट का इलाज करा पाता।
क्या फायदा हुआ फिर उससे आपको?
उससे मुझे मुझे उसमें इलाज के लिए पौने दो लाख रुपए मिले फ्री, मतलब पाँच लाख का मेरा कार्ड बना हुआ है आयुष्मान का, उसमें मुझे सुविधा मिली तो मैं क्यों ना सपोर्ट करूँगा।
बिल्कुल, तो सुविधा मिली है, मानते हैं। देखिए यही हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ग्राउंड पे वर्कआउट हुआ। आ, अंकल आप कह रहे थे कि बेटियों के लिए स्कीम चलाई गई, रेडी पटरी वालों के लिए स्वनिधि योजना लेकर के आए, सबको दस हज़ार रुपये से शुरू करने को बोला, तो वाकई में ये सब काम हुआ? आप क्योंकि मार्केट में काफ़ी रहे हैं, मार्केट देखते हैं, तो ये
इन्होंने यहाँ पर पूरे चंडीगढ़ से इकट्ठे करके एक मार्केट बनाई है उनके लिए। इन सबको इन्होंने ये भारतीय जनता पार्टी वालों ने इन्होंने बनाई है और इन्होंने सबके लिए जो स्कीम चला रखी है, पहले स्टार्ट किया था इन्होंने पाँच हज़ार दिया, फिर अब दस हज़ार आगे आगे बढ़ा रहे हैं, जो जो रिटर्न कर रहे हैं ना वापस उनको बढ़ा रहे हैं।
किसने बनाई है?
बड़े खुश हैं लोग, सारे कह रहे हैं ये तो बहुत बढ़िया स्कीम है। अब इनको बोला गया है कि आप होली होली अच्छी स्कीम चलाओगे तो आप देते रहोगे गवर्नमेंट को पैसा, तो आपको एक लाख तक भी देंगे। ये बहुत बढ़िया चल रहा है जी, बहुत सारे खुश हैं लोग।
आपको लग रहा है
ये तो कांग्रेस वाले तो आपको पता ही है, पप्पू को कुछ पता तो लगता नहीं है क्या करना, बोलना भी नहीं उसको, आपको उसको खड़ा कर दो और हमारे मोदी जी को खड़ा दो, मुकाबला करा लो उनका, आ जाओ मुकाबला कर लो। इनको बोलने नहीं आएगा बिल्कुल भी क्या बोलना क्या नहीं। जो हमारे मोदी जी वो सही बात बोलते हैं, जो करना वो करते हैं, जो उनकी है गारंटी वो तभी कह रहे हैं, हर एक चीज़ में गारंटी लेते हैं हर एक चीज़ की। वो जैसे हम जूते बेचते हैं ना, हम भी गारंटी देते हैं छः महीने की, तो वो भी पूरी गारंटी देते हैं पाँच साल की।
आप युवा हैं, काफ़ी टाइम से यहाँ पे पढ़ाई भी करी रहे भी, तो कैसे देखते हैं चंडीगढ़ के बदलाव को, चंडीगढ़ में क्या बदलाव और देश की राजनीति में क्या बदलाव?
मेरे को देखिए ज़्यादा politics और इस चीज़ के बारे में पता नहीं है। मैं वैसे चंडीगढ़ के पड़ोसी शहर पंचकूला से हूँ, तो पंचकूला में मुझे जहाँ तक पता है कि जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बने हैं, हर एक सेक्टर में बने हैं, और मनसा देवी में जो आयुर्वेदा वाला बन रहा है वो भी फाइनल स्टेज पे है अभी। और एक जहाँ तक मैं स्टडी मैंने की है उसमें मुझे पता लगा कि जैसे जो बाहर से बिजनेसेस आ रहे हैं और जो इंडिया में बिजनेसेस बन रहे हैं, तो उससे एंटरप्रेन्योरशिप को बहुत बढ़ावा मिला है।
अभी तक हम बात कर रहे हैं क्या कहता है भारत और कितना बदलाव हुआ देश में, देश की अर्थव्यवस्था से लेकर के देश का मान सम्मान, चंडीगढ़ की डिमांड भी हम यहाँ पर रख रहे हैं। ऑपोजिशन बार बार कह रहा है कि क्लेम करता है कि नहीं उस तरह से काम नहीं हुआ, जो वायदे किए जा रहे हैं वो पूरे नहीं हुए। क्या आप भी मानते हैं कि सारे वायदे जो थे वो कागजों पर थे या फुलफिल किए गए?
देखो, सारी चीज़ें तो पूरी नहीं कर सकते एकदम, तो अप टू सम एक्सटेंट मतलब मैं कह सकता हूँ जैसे रोड्स हैं, क्लीनिनेस है, अभी भी अधूरी है। मतलब चंडीगढ़ में मतलब जो आज से 20 साल पहले था, मतलब अब थोड़ा सा चेंज आया है। कांग्रेस के टाइम में we did not find any change, but now we are finding some change. तो
Can you can you tell us some changes? कैसे क्या देखा आपने उसमें बदलाव?
बदलाव देखा, जैसे नंबर वन स्ट्रीट लाइट है, पहले आधा आधा आधी बुझी होती थी, आधी जली होती थी, तो नाउ वी कैन सी, मतलब यदि हम कैमरा भी लगाएंगे ना इधर तो आपको लाइट्स दिखाई देंगी। तो उधर और पार्किंग में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुई है, मतलब रोड में डिवाइडर लगाए गए हैं, तो we can see some change in street lights as well as traffic lights.
Congress या जो भी हमारी ऑपोजिशन पार्टीज हैं, उन्होंने जो गठबंधन किया उसके तहत वो आने की कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रांगली अपने आप को कहते हैं कम बैक करेंगे। क्या लगता है कि कहाँ वो लैक कर रहे हैं, वो उनको वो चीज़ करनी चाहिए थी जो ग्रास रूट पे नहीं कर रहे हैं?
देखो देखो ओपोजिशन जो है गठबंधन कर सकते हैं, पर उनको एक ऐसा फेस लाना पड़ेगा जो who is stronger than Modi. वो ऐसा फेस उनके पास नहीं है और ना ही आ सकता है। तो अगले पाँच साल में ही मोदी will be there.
Delhi से चंडीगढ़ के सफरनामे में चंडीगढ़ की सेक्टर 15 की मार्केट में है और यहाँ पर कुछ और लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं जिनसे जानेंगे कि क्या मूड है जनता का आगामी चुनाव को लेकर के और चंडीगढ़ क्या देखता है कि उनका विकास और विस्तार कैसे होगा। तो संजीव चड्ढा जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। सर, कितना विस्तार देखते हैं देश भर में जो चल रहा है, कितना माहौल बदला, आ, क्या से आ, आप करंट रिजीम को देखते हैं, करंट सरकार को देखते हैं, ऑपोजिशन के पास कितना स्कोप है कम बैक करने का?
नहीं, देखिए, जो पिछले दस सालों में मोदी सरकार ने काम किया है, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी हो या अपने रक्षा मंत्रालय की तरफ से जितने काम हुए हैं, बहुत अच्छे काम हुए हैं। या स्मार्ट सिटीज़ बनी हैं और डेवलपमेंट्स हुई हैं, रोड्स बनी हैं, तो उसके बीच में मेरे ख्याल से आम व्यापारी सेटिस्फाइड है या आम दुकानदार या आम जनता सेटिस्फाइड है। पर जहाँ तक चंडीगढ़ का सवाल है, अभी चंडीगढ़ के अंदर बहुत काम होने बाकी हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली वैसे जो चंडीगढ़ में सरकार जो पिछले 20-30 सालों से एक सिस्टम बना हुआ है, जो सेंटर में सरकार आती है तकरीबन एमपी उसी सरकार का होता है।
लेकिन डबल इंजन की सरकार का फ़ायदा कई राज्यों को मिला, क्या आपको लगता है कि अगर यहाँ भी डबल इंजन की सरकार हो, चाहे हम यूपी देख लें, हरियाणा देख लें, आपका गुजरात देख लें?
नहीं, चंडीगढ़ के अंदर हम एग्री नहीं करते। अगर हमने हरियाणा में देखते हैं, हरियाणा हमारे बिल्कुल नज़दीक है, जो और जगह पे हम देखते हैं तो चंडीगढ़ क्या है, चंडीगढ़ एक छोटा सा शहर है जिसकी बागडोर यूटी है, जिसकी यार बागडोर सीधी अपना एमओएच के पास है, वहाँ से काम होने इतने मुश्किल हो जाते हैं। डबल इंजन की सरकार तो पिछले दस साल से हमारे यहाँ पे डबल इंजन की सरकार ही थी, बच्चों से काम एमओएच में होते हैं, वो काम हो नहीं पाते। हमारा मेरा मानना है, आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि भी चंडीगढ़ के अंदर एक फ्रीली हैंड दिया जाए जिसमें ये काम जितने हो सके। और चंडीगढ़ एक आप एक खूबसूरत शहर है, स्मार्ट सिटी में है, कहीं ना कहीं हम पिछड़ रहे हैं, तो वो चीज़ बढ़िया होनी चाहिए जिसमें सारा सिस्टम बन सकता है यहाँ पे।
बिल्कुल, यहाँ पर हमारे साथ प्रिंस भी हैं जो कि चंडीगढ़ से प्रेजेंट करते हैं हमारे चैनल को। प्रिंस, क्या सवाल रहेगा आपका इन लोगों से कि कितना बदला भारत, कितना बदला चंडीगढ़, तो आप क्या पूछना चाहेंगे?
देखिए, मैंने अगर बात करूँ यहाँ पे कि इनसे चंडीगढ़ के अंदर खासकर लोकल जो डेवलपमेंट है, स्मार्ट सिटी चंडीगढ़ को अक्सर बोला जाने लगा है। पहले चर्चा होती थी लेकिन अब वास्तविकता रूप में देखने को लग गया है। तो सर देखते हैं स्मार्ट सिटी जो है चंडीगढ़ बन गया है यहाँ पे।
स्मार्ट सिटी का काम बहुत स्पीड से चल रहा है, बट अभी लोगों को वो दिखाई देना नहीं शुरू हुआ। जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो तो पूरे जोर शोर से लगी हुई है, लेकिन कोई भी काम है उसको होने में थोड़ा समय लगता है। और चंडीगढ़ की समस्या ये है कि चंडीगढ़ जो जितने भी यहाँ ऑफिसर हैं, वो ऑफिसर आते हैं पंजाब से और हरियाणा से, और लोकल कोई यहाँ आईएएस अफसर कोई बाहर से ही आते हैं, सब लोकल यहाँ कोई है नहीं। जब तक चंडीगढ़ में हमारे को इंडिपेंडेंट किसी ऑफिसर की, चंडीगढ़ को सन 80 में जब अमर उग्रवाद फैला, उस टाइम चंडीगढ़ की जो एडमिनिस्ट्रेटर था उसको लगा दिया पंजाब के गवर्नर को, वो हमारी जो कमिश्नर की पोस्ट थी वो ख़त्म हो गई। तो उसकी वजह से अब हमारे काम होते नहीं हैं, ऑफिसर भी गवर्नर से डरते नहीं हैं। हमारी तो यही रिक्वेस्ट है कि चंडीगढ़ का इंडिपेंडेंट एडमिनिस्ट्रेटर होना चाहिए।
बिल्कुल, तभी आप क्या देखते हैं कि अब आने वाला जो है एमपी है, भाजपा का रहेगा, कांग्रेस का रहेगा, किसका रहेगा?
नहीं देखिए, अभी तो कुछ भी इसके बारे में बोलना बहुत जल्दबाजी होगी।
तो इसमें अभी फिर से एक गर्म मुद्दा हुआ है, जो लोकल फिर से किसान आंदोलन पे हैं, प्रदर्शनकारी जो आए हैं, क्या वाकई में इससे देश का माहौल फिर से खराब होगा या जो पहले डिमांड थी वो पूरी करी गई, अब इसको सॉर्टेड करना चाहिए, बैठ करके ख़त्म करें भाई?
ऑब्वियसली कि कहते देखो ये इकोनॉमी हमारी जो भी ये इतने दिन से लास्ट फिफ्टीन डेज से ये किसानों का आंदोलन चल रहा है, उसके अंदर क्या कहते हैं हमारे हमारे को नुकसान ही हो रहा है किसानों का। अगर एमएसपी पे के लिए किसान कह रहे हैं एमएसपी पे, तो एमएसपी कितना अगर हम दे देते हैं किसानों को तो ऑब्वियसली किसानों को वन फोर्थ हमारी इकोनॉमी की जीडीपी की जो है वो सारा हमारा किसानों को चले जाएगा। तो ये तो ऑलरेडी इन्होंने फाइव टू सिक्स एमएसपीज चीज़ों पे दे रखी हैं, बट हर चीज़ पे तो गवर्नमेंट भी नहीं कर सकती ना। तो ये चीज़ तो हर एक किसानों को भी सोचना चाहिए कि भी जो जेन्युइन है।
तो वाकई में मानते हैं किसान हैं या प्रदर्शनकारी हैं, क्या आपको लगता है?
देखो हर एक प्रदर्शनकारी इसमें जो है पार्टीज का भी है मिला जुला, चाहे वो कांग्रेस है, चाहे भी आम आदमी पार्टी है, चाहे भी कोई और है, इनके ए बी पार्टीज जितनी भी हैं वो सब क्या कहते हैं इस चीज़ के लिए इन्वॉल्व है। बट कुछ हद तक तो इसमें ख़राब भी है, प्रदर्शनकारी काफ़ी वो कर रहे हैं, नुकसान हमारी हो रहा है। अब जितने भी व्यापारी जाते थे, लो रोज़ आठ लाख गाड़ियाँ दिल्ली जाती हैं, तो उसमें से आठ लाख में से कितनी गाड़ियाँ जा पा रही हैं और कितना व्यापार के कहते हैं हमारा वो हो रहा है। अब हर चीज़ के लिए देखा जाए, अब वैसे हमारा देखा जाए अगर आ, पाकिस्तान के साथ हमारे बॉर्डर्स हैं, आप चाइना के साथ हमारे बॉर्डर्स हैं, अब जो आर्मी में हमारे विक्रमादित्य पोर्ट दिया गया है और क्या कहते हैं हमारे आर्मी के इक्विपमेंट्स आ रहे हैं, मेक इन इंडिया के थ्रू हमारे आ रहे हैं, तो क्या कहते हैं वो चीज़ मेक इन इंडिया में हमारे को ऑब्वियसली हमारे देश में आएगा तो पैसा हमारे देश में बन रहा है, इक्विपमेंट्स वगैरह हर चीज़, तो उस चीज़ का हमारे देश को ही फ़ायदा है। अगर पैसा सारा हम बाहर दे रहे थे, आज हमारे पास हम खुद बल्कि एक्सपोर्ट करेंगे, चाहे वो हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं, चाहे हमारे युद्ध पोत हैं, चाहे कुछ भी है, तो इस चीज़ का ये चीज़ सर चीज़ें हर बंदा जानता है, कॉमन छोटे छोटे बच्चों को सबको पता है।
बिल्कुल सबको पता है, कॉमन कॉमन बातें हैं। मैं जानना चाहूँगा जिस तरह से स्टार्टअप की दुनिया में आया है देश और ज़बरदस्त स्टार्टअप हमारे पास हो रहे हैं, नए नए एविएशन हम इनोवेशन हो रहे हैं, लड़के हमारे बच्चे करके दिखा रहे हैं, तो मेक इन इंडिया की धूम मची हुई है, वंदे भारत हमारे देश में बननी शुरू हुई, बहुत सारी चीज़ें जो हम इंपोर्ट करते थे अब यहीं बना करके बेच रहे हैं, सेमीकंडक्टर बनने की बात हुई कि भाई यहीं बनेंगे, यहीं लगेंगे, तो इससे जो व्यापार है, जो रोज़गार है, उसमें फ़ायदा है?
बहुत फ़ायदा है जी, क्यों नहीं है। जो सेमीकंडक्टर चिप की शॉर्टेज थी, जो चाइना से आती थी, हमें इंपोर्ट करना पड़ता था, आज हम उसकी फैक्ट्री लगा रहे हैं। ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के कारण ईजी हुआ है। जो इतने पुर्जे हमें चाहिए, जो नए इनोवेशन के लिए स्टार्टअप्स हैं, इतने बच्चे काम कर रहे हैं, अनबिलीवेबल है कि इतनी संख्या में नए प्रोजेक्ट्स तैयार हो रहे हैं, यूनिकॉर्न बनेंगे उसमें से कई, बिल्कुल। और ये आने वाले समय में आप खुद देखोगे कि ये मोदी जी के इतनी तारीफ़ करेंगे कि हाँ जी, हमें इतना बढ़िया एनवायरनमेंट मिला है यहाँ इंडिया में काम करने के लिए, और दूसरे देश के दूसरे देश की कंपनियां यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहती हैं और वो उनको इनवाइट कर रहे हैं कि आप आइए यहाँ पे अपनी फैक्ट्री लगाइए और यहाँ पे अपना हमें भी रोज़गार मिलेगा उससे हमारे लोगों को, तो उससे बहुत बेनिफिट होगा इंडिया को।
बिल्कुल, कुछ फीमेल्स के लिए बात कर लेते हैं सर। महिलाओं को लेकर के देश में एक अलग माहौल है, वंचित वर्ग को यहाँ पर रिकॉग्निशन दी जा रही है, जिनको जैसे कह रहे थे पिछड़े वर्ग को पहले कुछ नहीं था, देश की राष्ट्रपति बनाई गई, आदिवासी बहुल से आती थी द्रौपदी मुर्मू मैम, तो ऐसे ऐसे लोगों को ला करके उस पटल पे बिठाया गया और ये दिखाया कि, कि देश सभी के साथ चलना चाहता है। तो आप इस बात से इत्तेफाक रहते हैं कि सबका साथ सबका विकास हो रहा है?
बिल्कुल, सबका साथ सबका विकास है, ये तो यानी दिख रहा है, ये तो अपना प्रत्यक्ष के प्रमाण क्या, हर वर्ग को यानी कंसीडर किया जा रहा है पार्टी, बीजेपी पार्टी की तरफ से, नहीं? और छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा, सबको जो है ना अपने साथ ले रहे हैं। और मोदी जी की गारंटी है कि भी इतनी इतनी योजनाएं आ गई हैं तो हर छोटे से छोटा वर्ग भी बहुत खुश है इस पार्टी से।
तो बिल्कुल जिस तरह से हमने यहाँ पर सभी की राय जानने की कोशिश करी और सभी का अपना अपना ओपिनियन था, बताया उन्होंने कि किस पार्टी को वो क्यों सपोर्ट करना चाहते हैं, साथ ही साथ उन्होंने चंडीगढ़ की मूलभूत जो ज़रूरतें हैं उसके बारे में भी डिस्कस किया। तो चंडीगढ़ से इन तमाम खबरों के साथ हम अपने सफ़र को आगे भी जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ की जो राय थी, यहाँ की जो जो लोगों का नज़रिया था, हमने बेबाकी से आपको दिखाया और बताया कि क्या चाहती है जनता, क्या बोले जनता, चंडीगढ़ से क्या कुछ निकल करके आया वो भी आप सभी के सामने हम रखने में कामयाब रहे। कैमरा गौरव के साथ मैं मुकेश शुक्ला, DDNews चंडीगढ़।